हेलो एवरीवन, ये वीडियो है INSURANCE को लेके। क्या हमें INSURANCE लेना चाहिए, कौन सा प्लान लेना चाहिए, क्या नॉर्मल INSURANCE की तरफ हम जाएँ या फिर Term Insurance लें, क्या हमें चाइल्ड INSURANCE लेना चाहिए उनके एजुकेशन के लिए जो डिफरेंट डिफरेंट किस्तों में पेमेंट करते हैं, बड़े सारे प्लान होते हैं कंपनीज के पास। अल्टीमेटली हमें क्या करना चाहिए इस पे ये वीडियो है और आखिरी तक रहिएगा, काफ़ी आपका दिमाग खुल सकता है इससे, काफ़ी बेनिफिट हो सकता है आपको। INSURANCE लेना ही चाहिए या नहीं लेना चाहिए इस पे भी बात करेंगे हम लोग। तो ओवरऑल पूरी INSURANCE की नॉलेज होने वाली है, कुछ इसमें चार्ट में दिखाऊंगा, कैलकुलेट करके दिखाऊंगा, तो आखिरी तक बने रहिएगा। तो चलो हम लोग डिस्कस करते हैं कि INSURANCE पहली बात लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए। आंसर है INSURANCE 100% लेना चाहिए और दोनों INSURANCE लेना चाहिए, लाइफ के लिए भी और लाइफ के लिए भी और मेडिकल INSURANCE भी, क्योंकि एक ऐसा टूल है जो आपकी फैमिली को इंश्योर करता है आने वाले फ्यूचर में जो फाइनेंशियल कॉम्प्लिकेशंस, फाइनेंशियल क्रंचेस से बचने के लिए। अगर आप अर्निंग मेंबर हैं और आपकी फैमिली आप पर डिपेंडेंट है, या आप अर्निंग मेंबर हैं और आपकी फैमिली भी अर्न करती है लेकिन आपकी अर्निंग ज़्यादा है और आपका, आपकी अर्निंग से घर की लाइफस्टाइल को चलाया जाता है, तो भी हाँ, अगर आपकी अर्निंग से घर को कोई फ़र्क नहीं पड़ता, ऑलरेडी घर पे बहुत सोर्सेस ऑफ इनकम है, तो कोई ज़रूरत नहीं है। तो इसलिए मेरा पहला जो आप लोग को सजेशन है कि INSURANCE होना चाहिए। क्या होना चाहिए वो बाद में बात करेंगे। पैरेलली मेडिकल INSURANCE तो सबको होना चाहिए, भले ही आप अर्निंग मेंबर हैं, आपकी पूरी फैमिली आप पे डिपेंडेंट नहीं है, तो भी मेडिकल INSURANCE सबका होना चाहिए। आपकी कंपनी कई बार आपको मेडिकल INSURANCE देती है, लेकिन वो तब तक देती है जब तक आप उसके यहाँ एम्प्लॉई हो, या उसका जो सम इंश्योर्ड है या कुछ कुछ चीज़ें जो हैं वो शायद उतना हाई नहीं हो। तो ऐसे केसेस में आपको देखना होगा कि कम से कम 5 लाख से लेके 15 लाख के रेंज में एक नॉर्मल इंसान के लिए हेल्थ INSURANCE की ज़रूरत होती है। इसके ऊपर भी कर सकते हो depending on your life style, depending on your requirement. आप अपर मिडिल क्लास में हैं, हायर क्लास में हैं, जो भी उस हिसाब से, लेकिन इतना जो ब्रैकेट है 5 से 15 लाख का, ये होना चाहिए। कई कई बार आप 5 लाख से स्टार्ट करते हो और कोई क्लेम नहीं लेते हो, थोड़ा एड ऑन होता जाता है, तो ये आपको INSURANCE मिल सकता है इस तरह से। दूसरी बात हेल्थ INSURANCE. दूसरी बात अब आ जाते हैं Life Insurance की। Life Insurance में जो एंडोनमेंट प्लान होता है, एंडोनमेंट प्लान होता है Life Insurance में जो कैश बैक प्लान होता है कि आप इतने साल तक पेमेंट करो, किस्तें दो और आपको इतने साल से रिटर्न होना शुरू हो जाएगा और आप इंश्योर्ड रहोगे इतने सालों तक।
या फिर आप जब तक किस्तें दे रहे हो उसके उतने अगले ट्वेंटी ईयर्स टेन ईयर्स तक आप इंश्योर्ड रहोगे, आपको इतना लमसम अमाउंट मिल जाएगा, कैश बैक होता रहेगा। तो बंदे को लगता है यार मैं इंश्योर्ड भी हूँ और जितना दे रहा हूँ उससे ज़्यादा ही मुझे मिल रहा है। फिर वो लॉयल्टी बोनस उस तरह से इस तरह से भी कुछ कई चीज़ें मिलती रहती हैं। तो इसके ट्रैप में बंदा फंस जाता है। ज़्यादातर आपको आपके जानने वाले सजेस्ट कर देते हैं और आप बहुत ज़्यादा कैलकुलेटिव होते नहीं हो, तो आप ले लेते हो कि ठीक है यार हमारा Investment जा रहा है, रिटायरमेंट के टाइम या उससे पहले टाइम पे हमें काफ़ी पैसा मिल जाएगा, ये सोच के आप Investment करते रहते हो। लेकिन ये Investment आपका बहुत ही बुरा Investment साबित होता है। कई कई बार तो एफडी के रेट से भी कम मिलता है आपको। तो क्या हमें Life Insurance लेना ही नहीं चाहिए? आपको Life Insurance बिल्कुल लेना चाहिए, लेकिन Term Insurance लेना चाहिए। अब Term Insurance लें तो लोगों को लगता है यार हम पैसे दे रहे हैं, इसका आउटपुट तो आ ही नहीं रहा है। तो INSURANCE बेसिकली लिया ही जाता है अपनी लाइफ को इंश्योर्ड करने के लिए। Term Insurance के पचास हज़ार पर एनम के प्रीमियम पे जो आपको, अगर आपकी एज कम है या ज़्यादा है, जो भी हो, उसी एज पे मैं बात करूंगा, जो सम एश्योर्ड आपको मिलता है मिस हैपनिंग के केस में, वो लगभग लगभग चार गुना होता है आपके नॉर्मल प्लान से, जो कैशबैक प्लान है। तो आप अगर आपने एक लाख रुपए का INSURANCE किया है जिसका आप कैशबैक चाहते हो, उसकी जगह आप सिर्फ पच्चीस हज़ार या इवन उससे भी कम का आप लोग Term Insurance कर लो, आपका जो सम एश्योर्ड होगा उससे ज़्यादा होगा। तो पहली बात आपकी लाइफ सिक्योर हो जाएगी और आप अपना Investment 75% रिड्यूस कर दे रहे हो यहाँ से, जो आप नॉर्मल कैशबैक स्कीम में देने वाले थे। इससे जो 75% बचता है उसको आप कहीं और अच्छी जगह इन्वेस्ट कर दीजिए, जहां से आप 10%, 15%, इवन 20% रिटर्न आप जनरेट कर सको over the period of time. तो आपका वेल्थ काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाएगा, आप सोच भी नहीं सकते। तो इसको मैं आज ग्राफ से दिखाने वाला हूं आप सबको। आप ग्राफ से देखिए और समझने की कोशिश करिए। मैं दो तीन केसेस ले रहा हूं। तो मैं अपने स्क्रीन पे अपने स्क्रीन पे एक कंपनी का मैं कैलकुलेटर यूज़ कर रहा हूं। तो यहाँ पे मैंने लिखा amount you can invest today. तो ये मान लीजिए मैंने पहली किस्त पचास हज़ार की दे दी और मैं अगले दस साल तक या बीस साल तक मैं किस्तें देने वाला हूं INSURANCE कंपनी को। मान लो मैंने पचास हज़ार के बाद पाँच हज़ार रुपये पर मंथ चूज़ किया, जो करीब करीब साठ हज़ार सालाना का एनुअल पेमेंट आता है। कई बार एनुअल देते हैं तो आप कम रहता है और मंथली देते हैं थोड़ा ज़्यादा रहता है। तो मैं मंथली पाँच हज़ार चूज़ किया हूँ जो मेरे लिए कंफर्टेबल है सपोज, और मैं पंद्रह साल तक मान लो इन्वेस्टेड रहना चाहता हूँ। पंद्रह साल मेरा टेन्योर है कि पंद्रह साल तक मैं पैसे दूंगा। जनरली ये सारे प्लान दस पंद्रह साल तक पे करवाते हैं हमसे, उसके बाद दस साल अगला उनका कूलिंग पीरियड होता है, फिर आपको वो रिटर्न करते हैं। तो पंद्रह साल मैं इन्वेस्टेड रहना चाहता हूँ। उसके बाद मैंने कोई कूलिंग पीरियड उरियड नहीं रखा है। और number of year you want to stay invested, Number of years you want to stay invested वो पंद्रह ही है। स्टे इन्वेस्टेड उसको तीस कर देता हूँ जनरली, तीस साल, दस पंद्रह साल, या एक काम करता हूँ, नंबर ऑफ ईयर्स दस साल मैं इन्वेस्ट कर रहा हूँ और उसके बाद अगले बीस साल तक मैं इन्वेस्टेड रहना चाहता हूँ उसमें, यानी दस साल मेरा पैसा पड़ा हुआ है वहाँ पे, और मैं सिंपली दस परसेंट का इंटरेस्ट एक्सपेक्ट कर रहा हूँ। तो मैंने जो पे किया बीस साल में सिर्फ छह लाख पचास हजार। हमने बीस साल में इन्वेस्टेड रहा, दस साल मैंने पे किया, हर साल पचास पचास हजार, हर साल साठ साठ हजार, तो साठ छह लाख हो गया। पचास हजार मैंने शुरू में पे किया तो छह लाख पचास हजार हो गया। दस परसेंट के रेट से बीस साल बाद मेरे पैसे हो गए इकतीस लाख। कोई भी INSURANCE, Life Insurance का प्लान आपको इकतीस लाख नहीं देता, चेक कर लीजिएगा पचास हजार के प्रीमियम पे आपका ये पैसा इकतीस लाख हो सकता है। सिर्फ बीस साल की बात कर रहा हूं, अगर आप यंग एज में कराते तो और ज़्यादा जाएगा। अब वही बात अगर आप सोचते हो कि मैं पंद्रह परसेंट इस, इसी पैसे को कहीं भी इन्वेस्ट कर देता हूं, किसी mutualfund में इन्वेस्ट कर देता हूं, long term इक्विटी में इन्वेस्ट कर देता हूं अच्छी कंपनी में, तो अब मैं अमाउंट को कम कर देता हूं और शुरू में मान लो मैंने लाला सिर्फ चालीस हजार, पर मंथ मैं सिर्फ चार हजार पे कर रहा हूं, अगले दस साल तक पे किया और मैंने बीस साल तक मैं रहा इन्वेस्टेड, और मैं अपना इंटरेस्ट रेट पंद्रह परसेंट जो निफ्टी आराम से बीट कर रही इसको दे रही है, मैं रहा, तो अब जो मेरा पैसा आ गया वो हो गया फिफ्टी सेवन लैक्स। यानी हमने अपना पैसा लगभग लगभग ट्वेंटी फाइव परसेंट कम कर लिया Investment में और उसी पाँच परसेंट इंटरेस्ट रेट बढ़ा लिया और मेरा पैसा फिफ्टी सेवन लाख हो गया। मुझे बीस साल में सत्तावन लाख मिलेंगे। तो यानी वहाँ पे, वहाँ से हमने रिड्यूस किया और कहीं और लगा दिया। अब आप इमेजिन करिए कि अगर उस पैसे का सेवेंटी फाइव परसेंट आप इन्वेस्ट कर देते हैं और अगले बीस साल तक आप इन्वेस्ट कर रहे हैं तो आपको अलग से कितना पैसा मिल जाएगा और आपका Life Insurance हो जाता है उस बीस पच्चीस परसेंट जो भी उससे उस प्रीमियम का आप जो आप एक्चुअल में एक Life Insurance को दे रहे थे उससे बीस पच्चीस परसेंट कम प्रीमियम पे, मतलब उसके, उसका बीस पच्चीस परसेंट हिस्सा आप टर्म पे लगा दीजिए तो आपका सम एश्योर्ड भी लगभग उतना रहेगा और यहाँ से आपको Investment से आपको काफ़ी अच्छा पैसा मिल जाएगा। तो ये एक तरीका हो सकता है। दूसरा, मान लीजिए आपने एक दूसरा केस लेते हैं, आप पूरे साल इन्वेस्ट कर रहे हो एक लाख के हिसाब से, एक लाख शुरू में आपने किस्त दिया और उसके बाद एक लाख एनुअल प्लान आपने ले लिया, Investment से एनुअल ले लिया। INSURANCE वाले से बोला कि हम एक साथ देंगे, मेरे पास पैसे होते हैं, कोई टेंशन नहीं है, तो ईयरली मैंने बोला और मैं दस साल का प्लान ले रहा हूँ, एक लाख मैंने शुरू में दे दिया, नौ लाख मुझे आगे देना है, नौ साल और आगे देना है, नाइन ईयर्स मुझे और आगे उसको पे करना है। उसके बाद मैं चाहता वो उसने मेरे को INSURANCE वाले ने बोला कि आपको बीस साल Investment इन्वेस्टेड रहना पड़ेगा। INSURANCE वाले जनरली छः सात परसेंट का रिटर्न आपको देते हैं। मान लीजिए उन्होंने आपको आठ परसेंट का भी रिटर्न दिया, आठ परसेंट का भी रिटर्न दिया, तो आपने जमा किए दस लाख और बीस साल बाद छत्तीस लाख होते हैं सिर्फ और सिर्फ आठ परसेंट पे। अब मान लेते हैं कि आपने इस एक लाख का पच्चीस हजार Term Insurance में दे दिया, बचा कितना? पचहत्तर हजार। पचहत्तर हजार रुपये आप इन्वेस्ट कर रहे हो mutualfund में, पचहत्तर हजार सिर्फ। पच्चीस परसेंट आपने Term Insurance ले लिया लगभग उतने सम एश्योर्ड का। उसके बाद यही सेवेंटी फाइव थाउजेंड आप एनुअली या इसको डिवाइड करके और इजी कर लिया, नाइन इंस्टॉलमेंट आप दिए हो और बीस साल तक इन्वेस्टेड हो और इंटरेस्ट रेट बढ़ गया आपका पंद्रह परसेंट। अब जरा इमेजिन करो आपका पैसा सेवेंटी नाइन लैक्स हो जाएगा, वो भी तब जब आपने पच्चीस परसेंट डाउन कर दिया। So see the magic of the investment in a better fund, better stock, better asset class. तो यहाँ से आप अपने Investment को काफ़ी आगे ले जा सकते हो। मुझे लगता है ये ज्ञान अगर आपको आ जाएगा तो आप अपना पैसा सिर्फ और सिर्फ टर्म में डालो, जितना INSURANCE ले रहे हो उसका पच्चीस परसेंट, रेस्ट पैसा डिसिप्लिन के साथ। The problem is only insurance के केस में हम पैसा दे देते हैं क्योंकि हमें लगता है हमारी पॉलिसी लैप्स कर जाएगी, और Investment के केस में हम थोड़े से कैजुअल हो जाते हैं। तो वो कैजुअल आपको नहीं होना है। अगर आप कैजुअल हो गए तो गया मामला। तो मुझे लगता है ये ज्ञान आपको हेल्प करेगा एंड I hope आप आगे बढ़ोगे और इसको अच्छे से समझोगे। Thank you very much.